हेलो दोस्तों, आप सभी का ECA ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। ठीक है भाई, तो जल्दी से सभी बच्चे जो है सेशन को ज्वाइन कर लीजिएगा। फिर एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए जिसके बारे में आप लोगों को मतलब must know, you have to must know about this. ठीक है, तो देखो आप सभी को पता है डी ट्रिपल एस जो डी ट्रिपल एस बी है ए एन एम की वैकेंसी निकाली गई थी। इसका कितनी वैकेंसी निकाली गई थी पूछा जाए आपसे तो एक सौ बावन इसके अंदर वैकेंसी टोटल निकाली गई है। इसके अंदर <clears throat> किस किस पोस्ट के लिए, female health worker F H W, किस पोस्ट के लिए, फीमेल हेल्थ वर्कर के लिए पोस्ट निकाली गई थी। ठीक है, आज के सेशन में, आज क्लास में आपको बताने वाली हूँ किस तरह के क्वेश्चन इस डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब सभी ने एग्जाम का फॉर्म तो फिल कर ही दिया होगा, उन्नीस तारीख इसकी लास्ट डेट थी। अब मेन टारगेट क्या अपना, किस पढ़ाई कैसे करनी है, कहाँ से कंटेंट लेना है, कैसे हमें स्टडी करनी है, कैसे तैयारी करनी है, कैसे इसमें प्रश्न पूछे जाते हैं, किस लेवल के क्वेश्चन आंसर आते हैं, या फिर सिलेबस को हम कवर किस प्रकार से करें। ठीक है, इन सभी को मतलब एक तरीके से एक ये हो जाता है, बड़ा ही टारगेट हो जाता है कि भाई इतने दिनों बाद इसकी वैकेंसी निकाली गई है और हम किस तरीके से तैयार करें, है ना, अपॉर्चुनिटी है एक ए एन एम वाले वर्कर्स के लिए। तो देखो भाई <clears throat> सबसे पहले मैं बता दूं, जो ये अपना डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम होता है ना, इसके अंदर एक तरीके से दो सौ नंबर का क्वेश्चन होता है, क्वेश्चन पेपर होता है। इसमें आपके सौ क्वेश्चन तो किस में से पूछे जाते हैं, नर्सिंग के अंदर से पूछे जाते हैं, और सौ ही नॉन नर्सिंग से पूछे जाते हैं। सौ कहाँ से पूछे जाएंगे, नर्सिंग से, और सौ ही नॉन नर्सिंग से पूछे जाते हैं। देखो इसके अंदर ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आप सभी का मैं बस बेसिक सी बात बता देती हूँ कि सौ नर्सिंग के क्वेश्चन में आपके जितने भी मोटे मोटे सब्जेक्ट है, कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग, सामुदायिक स्वास्थ्य नर्सिंग हो गया, पीडियाट्रिक यानी कि बाल स्वास्थ्य नर्सिंग हो गया, मानसिक स्वास्थ्य नर्सिंग हो गया, या फिर हमारे शरीर संरचना वाले जो भी एनाटॉमी फिजियोलॉजी हो गया, इनमें से मेन मार्जिन लिया जाएगा। तो ऐसे समझ लेना कि हंड्रेड प्रतिशत है ना, तो इसमें से बीस बीस ऐसे दस दस प्रतिशत ऐसे जो है अपने मेन मेन जो है टारगेट उनको ले लेते हैं। इसके अलावा जी के जी एस रीजनिंग हो गया, मैथ हो गया, इनमें से भी ट्वेंटी ट्वेंटी प्रतिशत इनका लिया जाता है। मैथ हो गया हमारा, हिंदी हो गया और इंग्लिश हो गया, इनमें से भी कितना कितना ट्वेंटी ट्वेंटी प्रतिशत इनका मार्जिन होता है। तो अब हमें ये नहीं सोचना है कि भाई बस नर्सिंग से काम चल जाए, नहीं, ऐसा नहीं होगा। नर्सिंग को भी मजबूत करना है और नॉन नर्सिंग को भी मजबूत करना है, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा, है ना। क्योंकि दो सौ क्वेश्चन है, टाइम कितना, एक सौ बीस मिनट। कितना टाइम है, एक सौ बीस मिनट। कितना बड़ा चैलेंज होगा आप सभी के लिए, दो घंटे में दो सौ प्रश्न करने, एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट भी नहीं दी जा रही है ना। तो हमें बहुत ज़्यादा टाइम मैनेजमेंट करनी है, तैयारी भी इस तरीके से करनी है कि भाई हमारा सिलेक्शन हो जाए, है ना। <clears throat> तो ये तो सारा था कि भाई एग्जाम कैसे पैटर्न से आएगा। अब क्वेश्चन देखो, पहले क्या था, डी ट्रिपल एस बी में वन लाइनर वर्ड्स वाले क्वेश्चन पूछे जाते पहले एग्जाम के बारे में बता रही हूँ मैं कि वन लाइनर पे मेन फोकस है, लेकिन अब की बार क्या होगा, वन लाइनर भी पूछे जाएंगे आपसे, साथ साथ में स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं ना कि भाई ये स्टेटमेंट बताओ ठीक है या गलत है, या फिर इनमें से कौन सी कौन सी स्टेटमेंट ठीक है, one two one two three only, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आपसे पूछा जाए सिलेबस की इतनी इतना सारा सिलेबस है, इसकी तैयारी कैसे करें मैम, इसको मतलब क्रैक करना है एग्जाम को, तो कैसे हम इसकी तैयारी करें। सबसे पहली बात हमें याद रखनी है कि नेगेटिव मार्किंग से हमें बचना है। नेगेटिव मार्किंग होगी इस एग्जाम में, कितनी होती है, वन बाय फोर्थ इसमें नेगेटिव मार्किंग। अगर आपके चार क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो उनमें से एक क्वेश्चन जो सही था उसका नंबर काट दिया जाएगा, है ना। चार क्वेश्चन गलत हुए आपके एक क्वेश्चन के नंबर गए, ठीक है। एक क्वेश्चन एक नंबर दे रहा था ना, तो चार गलत क्वेश्चन आपका एक नंबर ले लेंगे। तो इस तरीके से हमें नेगेटिव मार्किंग का भी ध्यान रखना है। अब बात आती है कि जो टाइम मैनेजमेंट करना, नेगेटिव मार्किंग का ध्यान रखना, तीसरा हमारे पास सिलेबस का। ये तीन टास्क खड़े होते हैं आप सभी के सामने। तो अब इसकी तैयारी कैसे करनी है, सिलेबस नर्सिंग का सब मजबूत होते हैं नर्सिंग में, मेनली नर्सिंग वाले स्टूडेंट हैं नर्सिंग में मजबूत होंगे, लेकिन नॉन नर्सिंग में सारे बेचारों की नैया डूबेगी, है ना। तो हमें क्या करना है, नर्सिंग प्लस नॉन नर्सिंग दोनों पे मेन फोकस करना है। पहले अगर आप पेपर अटेम्प्ट करने जाओगे पहले अपने नर्सिंग के कंप्लीट कर लेना, कहीं नर्सिंग के ही भूल जाओ, फिर अपने नॉन नर्सिंग कंप्लीट करना है। तो इसी तरीके से आपको अपनी तैयारी भी करनी है, ठीक है। ये जो है ECA ACADEMY के प्लेटफॉर्म पर एक नया बैच निकाला गया आप सभी की तैयारी के लिए, जिसका नाम है डी सॉरी विजेता बैच निकाला गया। जो भी बच्चे D triple S B A N M की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक सुनहरा मौका है वैकेंसी को लेने का और अपनी तैयारी करने का, ठीक है। ये एक न्यू बैच आपका पच्चीस अप्रैल से स्टार्ट कर दिया जाएगा। इसकी क्लासेस जो है पच्चीस अप्रैल से शुरू हो जाएंगी, ठीक है। बिना देरी किए सभी बच्चे बैच को ज्वाइन करेंगे, ठीक है। बिल्कुल नया बैच है, कंप्लीट बैच आपको इसके अंदर प्रोवाइड है, जिसके अंदर आपको थ्योरी प्लस प्रैक्टिस, मतलब मैं आपको थ्योरी भी करवाऊंगी, टीचर्स करवाएंगे, साथ साथ आपके प्रैक्टिस क्वेश्चन भी करवाए। जैसे मैंने एक टॉपिक करवाया उसके क्वेश्चन तभी के तभी आपको दे दिए, तो आपकी इससे प्रैक्टिस भी बहुत अच्छे से हो जाएगी। इसमें आपको कंप्लीट टीम प्रोवाइड करेगी, जिसके अंदर मैं आपको नर्सिंग का पोर्शन तो करवाऊंगी करवाऊंगी, साथ में नॉन नर्सिंग के लिए हमारे मैथ एक्सपर्ट ऋषि सर हैं, इंग्लिश एक्सपर्ट अनिल सर हैं, ठीक है, जी के एक्सपर्ट निशा मैम है, अंजलि मैम, आप सभी को जो है, और रेनू मैम को तो जानते ही आप सभी है ना। तो सारे सब्जेक्ट में आपको मजबूत बनाने के लिए फार्मा जैसे जो भी सब्जेक्ट है इनके अंदर आपको मजबूत बनाने के पूरी टीम आपका पूरा सहयोग देगी। जो भी बच्चा अपनी तैयारी बहुत अच्छे ढंग से है ना, पूरी निष्ठा से करना चाहता है, यानी कि सिलेक्शन लेना ही है भाई अब की बार, तो तो आप सभी जो है विजेता बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इस बैच के अंदर आपको क्या क्या मेन मेन फैसिलिटीज मिलने वाली है, इसकी वैलिडिटी एक साल तक रहेगी। अगर आप अभी बैच लोगे तो आपके एक साल तक इसकी तैयारी कर सकते हैं, मतलब आगे वाले कोई भी एग्जाम हो तो उसकी तैयारी कर सकते हैं। इसके अंदर एक एक फैकल्टी आपकी एक्सपर्ट फैकल्टी है। मेरे बारे में पता है, मैं भी एम्स में सिलेक्टेड हूँ, ठीक है। रेनू मैम के बारे में तो ये भी सिलेक्टेड हैं हरियाणा गवर्नमेंट में, <clears throat> और बाकी टीचर भी अपनी अपनी जगह पे सिलेक्टेड हैं, ठीक है। इसके बाद आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे, पंद्रह फ्री मॉक टेस्ट। और जैसे एग्जाम नहीं आता तो आपको और भी टेस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे, साथ साथ क्वेश्चन तो देंगे, लेकिन एग्जाम के नियर डियर आते हैं आपको पंद्रह से बीस मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड फ्री में प्रोवाइड किए जाते हैं। लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लास होगी, कोई बच्चा लाइव ऑनलाइन क्लास नहीं देख पाता है तो उसके लिए रिकॉर्डेड क्लास भी होगी, ठीक है। और साथ साथ यूट्यूब पर भी आपकी मैराथन क्लास लगाई जाती है टाइम टाइम पर। जैसे लगता है ना कि भाई बहुत टाइम हो गया, हफ्ते के अंदर आपकी एक मैराथन क्लास यूट्यूब पर लगाई जाती है, ठीक है। इस बैच की मैं बता दूं थ्योरी प्लस प्रैक्टिस है। इस बैच की फाउंडेशन बैच है, क्योंकि बेसिक से एडवांस तरफ चलेंगे हम, तो इसकी फीस अभी के लिए टू फोर नाइन नाइन है। जो भी बच्चा पच्चीस अप्रैल से पहले पहले रजिस्ट्रेशन करवाता है उसके लिए फीस कितनी होगी, टू फोर नाइन नाइन। अगर उसके बाद करवाएगा तो उसकी फीस इंक्रीज हो जाएगी टू सेवन नाइन नाइन, ठीक है। तो सभी बच्चे इंतजार मत करना कि पच्चीस अप्रैल आएगा तब लेंगे, अपना रजिस्ट्रेशन पहले करवा लो, अपनी बैच को ज्वाइन पहले कर लो। ये तो है कि भाई लेना तो है ही, देखो तैयारी तो कहीं से करनी है, अपना टाइम से लो ना, टाइम भी क्यों वेस्ट करना। जब सिलेबस हो जाएगा ना तब ज्वाइन करेंगे, मैं भी आऊँ मैं भी आऊँ, है ना, तो फिर उसमें कोई फायदा नहीं होगा, सिलेबस खींच जाएगा, है ना, फिर आप बैठे रहना मैम समझ में नहीं आ रहा वो नहीं आ रहा। अपना टाइम से लो, स्टार्ट हो रहा है तब से ले लो, ठीक है। अगर आपको एडमिशन के रिगार्डिंग कोई भी इंक्वायरी है तो आप इस नंबर पे जाके कांटेक्ट कर सकते हैं, कोई भी किसी प्रकार की इंक्वायरी है, ठीक है। इसको ज्वाइन करने के लिए ECA ACADEMY का ऐप डाउनलोड करो प्ले स्टोर से, वहां पर आपको विजेता बैच नाम से बैच दिखेगा और आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है भाई। Thank you सभी का सेशन को जो है ज्वाइन करने के लिए धन्यवाद। और आप सभी अपनी तैयारी के ऊपर बिल्कुल निष्ठा से लग जाइए, श्रद्धापूर्वक तरीके से वैकेंसी को हासिल करना ही करना है। Okay, thank you all of you.